हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बनाएंगे ये floor sofa. ये floor sofa मैंने जैसे हमारे पास पुराने कपड़े होते हैं, टी शर्ट होती है, जहाँ हमारे पास बेडशीट्स होती हैं, साड़ी होती हैं, उसी से बनाया है। एकदम ज़ीरो कॉस्ट पे ये floor sofa बना है। floor sofa बनाने के लिए यहाँ पर मैंने टी शर्ट ली है, तो पुरानी टी शर्ट है, मैं उसी से बना रही हूँ। यहाँ पर आप नया कपड़ा भी ले सकते हैं, या टी शर्ट के अलावा आपके पास बेडशीट पड़ी है पुरानी, वो भी ले सकते हैं। टी शर्ट को हमें इस तरह से एकदम प्लेन करके यहाँ पर रख लेना है। दोनों कपड़े एकदम बराबर होने चाहिए। यहाँ से जैसे इसकी शेप है तो इसे हमें यहाँ से कट करना है, ये पार्ट कट नहीं करना, यहाँ से ही हमें ये लेना है। तो यहाँ से दोनों साइडों से मैं बीस इंच ले लूँगी। जितना यहाँ पे रखना है उतना ही यहाँ पर रखेंगे। ये बीस इंच पे निशान लगा लेंगे। अब इस साइड से भी हमें बीस इंच ले लेना है, तो यहाँ से सीधी लाइन लगा देंगे बीस इंच की, उस साइड में भी। यहाँ पर मार्किंग कर दी है, इसी तरह से cutting कर लेनी है। तो यहाँ से ऐसे cutting कर लेंगे। अब ये पीस कट कर लिया है बीस बाई बीस इंच का, बाकी बड़ा छोटा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। अब इनको हमें उल्टा रखना है, सिलाई करनी है। इस तरह से ऐसे रख लेंगे दोनों को उल्टा करके। अब हमें सिलाई लगानी है, तो इतना मैंने छोड़ लिया है, यहाँ से हमें पाँच इंच तक छोड़ लेना है, पाँच या छः इंच छोड़ लेंगे। यहाँ पर सिलाई नहीं लगानी है। अब यहाँ से सिलाई लगाएंगे, जैसे यहाँ से सिलाई लगाते हुए ये पूरे यहाँ से सिलाई लगाते हुए यहाँ तक सिलाई लगा देनी है। अब कई लोगों का कमेंट आएगा कि हमारी सिलाई नहीं लगती होजरी के कपड़े पे, तो मेरी तो आसानी से लग गई है सिलाई। अगर आपकी नहीं लगती तो इस तरह से जब हम सिलाई लगाते हैं, मशीन को ऑन करते हैं, तो कोई भी पेपर ले लेना है हमें, न्यूज़पेपर ले लेंगे या कुछ भी कोई भी पेपर लेना है, उसे इस तरह से रख देना है, फिर सिलाई चलानी है तो हमारा एकदम अच्छे से सिलाई आएगी। अब इतना बन गया है, ये तो हमारा बनेगा फ्लोर मैट। तो इसके ऊपर हमें कवर भी देना है। तो कवर के लिए मैंने दो पीस कट कर लिए हैं कपड़े के। तो ये मैंने पुरानी बेडशीट ली है, यहाँ पर आप कुछ भी ले सकते हैं यहाँ पर। तो ये हम कितना लेंगे, क्योंकि हमारा ये कवर आना है, तो इस कपड़े से हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है ये कवर का कपड़ा। तो चारों ओर से इससे हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये भी दो पीस हैं, इसको हमें बाद में बनाना है। अब ये रेडी करेंगे। अब ये कॉर्नर है हमारा, यहाँ से दो इंच पे निशान लगाना है इस तरह से, और यहाँ से भी दो इंच पे निशान लगाना है। इनको इस तरह से ब्लॉक जैसा बना लेना है। यहाँ पर चारों ओर इस तरह बनाएंगे दो दो इंच का, चारों ओर दो दो इंच का लगा दिया है। यहाँ से भी दो इंच है, यहाँ से भी, और इस तरह ब्लॉक बना लिया है। इसको हमें कट कर लेना है।
अगर यहाँ पर निशान नहीं लगाना तो यही हमें यहाँ पर मेजरमेंट के लिए ऐसे रख लेना है और इसको रख के यहाँ से भी cutting कर लेंगे। चारों कॉर्नर इसी तरह कट करेंगे। चारों कॉर्नर कट कर दिए हैं। अब इनको सिलना है तो ये कॉर्नर है जैसे, इसे हमें इस तरह से खोलना है। ये देखिए, ये कॉर्नर है, ये पकड़ना है और ये सिलाई वाली साइड है। यहाँ दोनों को मिला देंगे और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। ये भी इसी तरह इन दोनों को ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये कॉर्नर है, चारों कॉर्नर इसी तरह पकड़ के हमें सिलाई लगा देनी है। चारों कॉर्नर में सिलाई लगा दी है, इस तरह से ये सिलाई लगी है। अब यहाँ से हमें इसे सीधा कर लेना है। इसको मैंने सीधा कर दिया है। ये हमारा बॉक्स जैसा बन गया है यहाँ पर। अब इसमें हमें रुई फिल करनी है, चाहे हमारे पास पुराने कपड़े हैं वो फिल कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मेरे पास बहुत सारी कतरन है बची हुई। यहाँ पर अगर आपके पास इस तरह की कतरन नहीं है, पुराने कपड़े हैं, उनको काट काट के भी डाल सकते हैं। और अगर आप रुई डालना चाहते हैं तो रुई भी डाल सकते हैं। तो अगर जैसे साड़ी या दुपट्टे हैं तो उससे भी बहुत अच्छा बनता है ये हमारा। अब यहाँ मैंने ये स्पेस रखा है, यहाँ से हमें ये सारे कपड़े इसमें फिल कर देने हैं। इस तरह से फिल कर देंगे। अब देखिए इसमें सारी कतरन मैंने भर दी है। अब यहाँ से ये हमारा इस तरह से यहाँ से कतरन डाली, ये खुला प्लेस है तो यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर हाथ से ही सिलाई लगानी है, डबल धागा ले लेंगे और यहाँ से इस तरह से सिल देना है। इस तरह अच्छे से सिल देंगे यहाँ से। ये पूरा इसी तरह सिलेंगे। यहाँ पर ये सिलाई लगा दी है। अब इसे हमें थोड़ा सा इस तरह से सेट कर लेना है, जिससे सारी जो कतरन है वो इस तरह सेट हो जाए चारों ओर। अब देखिए ये हमारा, ये मैंने जो किनारे में सिलाइयाँ लगाई हैं बॉक्स जैसा बना है। अब एक किनारा हम लेंगे, जैसे ये किनारा है, यहाँ से इस तरह से हमें ये इकट्ठा करना है कपड़ा, और यहाँ पर बड़ा नीडल लेनी है हमें, और यहाँ से इतना हमें इस तरह से ऐसे स्टिचेस लगाते जाना है। तो छोटा स्टिच लगाते हुए यहाँ से पकड़ना है, इस तरह से पकड़ते जाएंगे और स्टिचेस लगाते जाएंगे।
तो ये हमारी एक किनारी बॉर्डर सा बन जाएगा। थोड़ी कितरन हमारी इसमें आनी चाहिए जिससे ये थोड़ा देखने में भी अच्छा लगेगा। इस तरह से ऐसे पकड़ना है इसे, ऐसे पूरा कवर करना है यहाँ तक। अब देखिए इतना हो गया है। अब यहाँ से भी हमें इसी तरह ये पकड़ना है कपड़ा और इसी तरह हमें शेप बना देनी है यहाँ पर। इस तरह स्टिच लेना है, छोटे छोटे स्टिचेस लेने हैं, आराम से हो जाते हैं यहाँ पर। ये भी यहाँ तक कंप्लीट कर देंगे। अब देखिए यहाँ दोनों साइड का हो गया है। अब ये अगली दूसरी तीसरी साइड है हमारी, यहाँ पर भी हमें इसी तरह से ऊपर को उठाना है कपड़े के साथ ही, जो अंदर का कपड़ा है। अगर रुई है तो रुई को इस तरह पकड़ लेंगे और इस तरह से पूरे स्टिचेस लगाते हुए सारा कंप्लीट कर देंगे। अब देखिए ये ऊपर की साइड हमारा पूरा इस तरह से स्टिचेस लग गए हैं, इस तरह बन गया है और साइड में इस तरह दिख रहा है। अब ये दूसरी साइड इस तरह से पलटनी है और ये कॉर्नर है, यहाँ से भी हमें इसी तरह सिल देना है जैसे हमने ये पीछे वाला सिला है। ये पूरा चारों ओर से ऐसे सिल देंगे कि ये दोनों साइड से इस तरह से मैंने इसको पकड़ के यहाँ से स्टिचेस लगा दिए हैं। अब इसे हमें इसी तरह रखेंगे तो ये जो हमने अंदर कतरन कपड़े डाले हैं वो इकट्ठे हो जाएंगे। जैसे इधर उधर रखेंगे तो इकट्ठे हो जाएंगे। तो इसको भी हमें यहाँ पर स्टिच देना है। तो इसके लिए हमें बड़ी सुई चाहिए इस तरह से, और यहाँ पर मजबूत धागा चाहिए। अगर आपके पास ये धागा नहीं है तो नॉर्मल ये धागा है, इसके आप पाँच छः धागे कर लें तो ये मजबूत हो जाएगा। तो यहाँ पर डबल धागा मैंने डाल दिया है। अब इसी कपड़े का हमें ये छोटा सा पीस लेना है। तो यहाँ पर अगर हम डायरेक्ट इस तरह से लगाएंगे तो यहाँ पर होल हो जाएगा, इसलिए इसका सपोर्ट चाहिए यहाँ पर। तो यहाँ पर ये कपड़ा लिया है, पीस दो बाई दो इंच का लिया है। इस तरह से इसे फोल्ड कर लेना है और यहाँ से इस तरह धागे को क्रॉस करेंगे। अब ये सेंटर है ये हमारे सोफे का, तो यहाँ पर हमें इस तरह से यहाँ नीडल को नीचे निकालना है। नीडल को मैंने इस तरह डाल दिया है। अब ये दूसरी साइड है, नीडल यहाँ पर आ गई है, इस तरह खींच लेंगे इसे। यहाँ पर नीडल दूसरी साइड में आ गई है। अब फिर से हमें ये लेना है, इस साइड में भी हमारा ये कपड़ा लगेगा, छोटा सा पीस, इसे इस तरह लेना है और यहाँ पर ऐसे डाल लेंगे और फिर से हमें यहाँ से स्टिच लेके इसे टाइट कर लेना है यहाँ पर।
और यहाँ पर ही हमें नोट लगा देनी है इसको, यहाँ से पकड़ के दो तीन नोट लगा देंगे जिससे हिले ना हमारा। यहाँ पर ऐसे हमें दो तीन बार धागे को इस तरह कर लेना है, निकले ना बाद में धागा, इसलिए अच्छे से यहाँ पे हमें सेट करना है धागा। और इसके बाद इसी धा, इस धागे को यहाँ से कट कर लेंगे। तो ये एक लग गया है, ये दूसरी साइड है, तो ये लग गया सेंटर में। अब एक यहाँ पर लगा देंगे, एक यहाँ पर, इस तरह से। जितने ज़्यादा लगाएंगे उतना ही अच्छा है। तो यहाँ पर मैं पाँच दूंगी, एक दो तीन चार और ये पाँच। जैसे ये लगाया है उसी तरह ये लगा देंगे। यहाँ पर ये सारे स्टिचेस मैंने लगा दिए हैं। तो इस तरह से ये पूरा बैठ गया है, दूसरी साइड से इस तरह से है। floor sofa हमारा बन के रेडी हो गया है। इस तरह से बना है, साइडों से ऐसे आएगा। अब देखिए, जब मेजरमेंट में हमने रखा था बीस इंच रखा था, तो अब रह गया है ये पंद्रह इंच बन के। तो ये क्यों इतना रहा है, ये इसमें भी हमारा आया है और ये हमारा बॉक्स वाला बना है, तो यहाँ पर भी गया है। तो जब आपको बनाना है तो इस बात का ध्यान रखें कि पाँच इंच हमारा इधर जाएगा जब हम ऐसे करेंगे, बाकी हमारा जो बचेगा वही रहेगा। उस हिसाब से आप कपड़े की लंबाई चौड़ाई रखें। तो इसके लिए हमें कवर सिलना है, क्योंकि अगर इसे हम इस तरह ही रखेंगे तो ये गंदा हो सकता है, धोना भी इसे मुश्किल है। तो इसका हम कवर भी बना लेंगे साथ में ही। तो इसके लिए मैंने पहले ही कवर का कपड़ा ये कट किया था। तो जब हमने सोफे का कट किया था तो यहाँ से दो इंच लिया था। अब यहाँ से हमें अढ़ाई इंच लेना है, यहाँ से अढ़ाई इंच लेंगे और यहाँ से भी अढ़ाई इंच लेंगे, टू एंड हाफ इंचेस। ये टू एंड हाफ इंचेस का बॉक्स बनेगा यहाँ पर। ये एक बॉक्स बना है। इसी तरह चारों कॉर्नर में ये बॉक्स बना लेने हैं टू एंड हाफ इंचेस के। अब इनको यहाँ से कट कर लेना है। चारों कॉर्नर मैंने कट कर दिए हैं। अब एक पीस उठा लेंगे और ये पीस है, इसे इस तरह से रखना है, क्योंकि यहाँ पर हमें जिप लगानी है, तो यहाँ सेंटर में लगेगी। इनको बराबर करके ऐसे रख लेंगे, यहाँ से cutting कर लेंगे। cutting कर दी है, ये दो पीस बन गए हैं। तो यहाँ पर मैंने जिप ली है, इस तरह से जिप ले लेंगे इसके बराबर। तो ये सीधा रखा है मैंने कपड़ा। अब ये रनर है हमारा इस साइड को, तो यहाँ पर इस साइड में ऐसे रखेंगे कपड़ा भी और जिप बराबर करके यहाँ से सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर एक साइड से जिप जिप लग गई है। अब यहाँ ऊपर से भी सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ ऊपर से भी इस तरह से सिलाई लगा दी है। अब इस पीस को हमें इस तरह रखना है इस पीस के ऊपर, और ये जिप है, यहाँ पर हमें सिलाई लगा के इसे अटैच कर देना है।
अब देखिए यहाँ पर जिप मैंने अटैच कर दी है। अगर आपने जिप नहीं लगानी तो यहाँ सिलाई लगा के डोरी भी लगा सकते हैं। ये पीस रेडी हो गया है, ये सीधी साइड ही है। अब ये पीस है, ये भी इसकी सीधी साइड इस साइड को रखेंगे। दोनों पीस बराबर करके रख दिए हैं। अब यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाएंगे, ये भी लगाएंगे। चारों जो कॉर्नर है यहाँ पर सिलाई लगेगी। यहाँ से सिलाई लग गई है, चारों साइडें सिल चुकी है। अब ये कॉर्नर बचे हैं, इनको सिलना है। इनको हमें किस तरह सिलना है, जैसे ये कॉर्नर है, इन दोनों को इस तरह से, ये कॉर्नर को इस तरह से खोलेंगे और ये दोनों सिलाइयाँ इस तरह मिल जाएंगी। उस सिलाइयों को इस तरह खोल लेंगे, दोनों सिलाइयाँ एकदम यहाँ पे सिलाइयाँ मिल जानी चाहिए और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये है ये साइड, ये भी इसी तरह सिलेंगे, चारों साइडें इसी तरह सिल देनी है। अब देखिए ये साइड मैंने सिल दी है और ये भी सिल दी है, ये भी इसी तरह सिल दी है, चारों चारों साइडें सिल दी है। तो ये कवर हमारा बन के रेडी है। अब यहाँ से जिप को खोल लेंगे, इसे हम कर लेंगे सीधा। कवर को सीधा कर दिया है। अब इसमें हमने ये जो floor sofa बनाया है इसको डालना है, तो यहाँ से ऐसे डाल देंगे। देखिए कुशन को मैंने अंदर डाल दिया है, इस तरह से हमारा पूरा बन गया है। यहाँ से जिप लगा देंगे तो ये एकदम परफेक्ट साइज का बना है। अब जब गंदा हो जाएगा तो यहाँ से इसे खोल के धो सकते हैं हम, तो अंदर का हमारा सेफ रहेगा। फ्रेंड्स देखिए हमारा floor sofa बनके रेडी हो गया है, एकदम फ्री में बना है। जो भी हमारे बेस्ट कपड़े थे सब उसी का बनाया हुआ है मैंने। एकदम जीरो प्राइस में हमारा ये घर पे बनके रेडी हो गया है। पुराने कपड़े भी हमारे सारे यूज में आ गए हैं, तो किसी भी साइज में बना सकते हैं। अब आप इसे चाहे फ्लोर फर्श पे रख के यूज करें, बैठ सकते हैं, चेयर पे भी रख सकते हैं, कहीं भी रख के इसे यूज कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नई वीडियो के साथ।